हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel join with your success. दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं 11 जून 2020 के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों ये रहा आपका पहला क्वेश्चन, विश्व महासागरीय दिवस वर्ल्ड ओशियन डे कब मनाया गया है? दोस्तों आपका सही जवाब होगा 8 जून। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने मेघ संदेश ऐप लॉन्च किया है? दोस्तों इसका सही जवाब होगा कर्नाटक सरकार। तो दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा आपका next question, Richard Dawkins award 2020 पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा जावेद अख्तर। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस कब मनाया गया है? तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा 7 जून। दोस्तों इसी तरह के नए अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन को नए अपडेट्स के लिए। तो चलो बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, किस संगठन ने कैंसर के उपचार के लिए मैग्नेटोक्लोरी पदार्थ को विकसित किया है? तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा ए आर सी आई। तो दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, किस संगठन ने भारत में ऑनलाइन विवाद समाधान लाने के लिए आगमन और उम्मीदवार नेटवर्क के साथ साझेदारी की है? तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा नीति आयोग। तो बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा दोस्तों आपका अगला क्वेश्चन, किस संगठन ने मौखिक कैंसर के निदान के लिए कृषि कृषि बुद्धि आधारित कंप्यूटर विकसित किया है? दोस्तों इसका सही जवाब होगा विज्ञान और प्रौद्योगिकी में उन्नत अध्ययन संस्थान। तो दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और प्रेस कर दें बेल आइकन को न्यू अपडेट्स के लिए। तो दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने कैंसर के जल्द इलाज के लिए मैग्नेटोक्लोरिक सामग्री तैयार की है? तो दोस्तों इसका बिल्कुल सही जवाब होगा ए आर सी आई। दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद सी एस आई आर ने भारत में नवाचार को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ साझेदारी की है? तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा अटल इनोवेशन। तो दोस्तों हमेशा की तरह हम आपके लिए आज फिर लेकर आए हैं तीन क्वेश्चन जो आपको अब उसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना होता है। तो दोस्तों बढ़ते हैं उन क्वेश्चन की तरफ। ये रहा दोस्तों आपका पहला क्वेश्चन, विश्व महासागरीय दिवस 2020 का विषय क्या था? तो दोस्तों ये रहा आपका पहला क्वेश्चन जिसको आपको जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो दोस्तों ये रहा उसका अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने बिजली के क्षेत्र में भारत के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? और ये रहा दोस्तों आपका लास्ट क्वेश्चन आज के लिए। और दोस्तों क्वेश्चन है आपका, मर्सर की कास्ट ऑफ लिविंग सर्वे के अनुसार भारत के सबसे महंगा शहर कौन सा है? दोस्तों इन तीनों क्वेश्चन का जवाब आपको हमारे यूट्यूब चैनल के इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जा कर के आपको टाइप करने हैं। और दोस्तों, इस तरह के नए current affairs को, daily current affairs को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस कर दें बेल आइकन को न्यू अपडेट्स के लिए। तो दोस्तों, बस आज के लिए इतना ही। कल मिलते हैं फिर एक नए current affairs के बाद। तब तक के लिए जय।